नमस्ते गाइस, और आज की फाइट वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं new bantamweight champion Sean O'Malley के बारे में। तो कल मैंने ये चीज कवर की थी कि शॉन ओमेली चाहता है कि वो मार्लिन चिटो वेरा के साथ फाइट करे क्योंकि ये फाइट एक बिग मनी फाइट है। तो इसी चीज का रिप्लाई देते हुए मार्लिन चिटो वेरा ने ट्वीट किया था, shut up you white trash piece of shit. तो ये ट्वीट शॉन ओमेली को जरा भी अच्छा नहीं लगा और उसने मार्लिन चिटो वेरा को वार्न करते हुए कहा कि उसे सेटल डाउन होने की जरूरत है और अगर उसने ऐसा नहीं किया तो फिर वो हेनरी सेहुडो के साथ फाइट करेगा। शॉन ओमेली ने यह भी कहा कि अभी उसके पास पावर है कि वो जिस फाइटर के साथ फाइट करना चाहता है वो उस फाइटर को पिक कर सकता है, तो इसीलिए मार्लिन चिटो वेरा को बैक करना चाहिए उसके साथ फाइट करने के लिए और तब वो इस रिक्वेस्ट को कंसिडर कर सकता है। इसके बाद मार्लिन चिटो वेरा ने ट्वीट किया कि वो इस प्लेनेट का सबसे एक्साइटिंग बैंटरवेट फाइटर है। तो इस ट्वीट को ट्रोल करते हुए शॉन ओमेली ने कहा कि क्या पेड्रो मुनोज ने उसे इतना हार्ड हिट किया, और इसका चिटो वेरा ने रिप्लाई दिया नॉट दैट हार्ड दो। और नीचे मार्लिन चिटो वेरा ने अपनी और शॉन ओमेली की पिक पोस्ट की जिधर उसने शॉन ओमेली पर एक बिग एल्बो को लैंड किया था। तो रिसेंटली अब शॉन ओमेली और मार्लिन चिटो वेरा के फाइट के ऑड्स भी निकल के आ चुके हैं, जिधर हम देख सकते हैं कि शॉन ओमेली एक फेवरेट है, वेरास मार्लिन चिटो वेरा इस रीमैच में अंडरडॉग है। ऑल्सो रिसेंटली मेराब दलिशवली ने भी शॉन ओमेली पर रिएक्ट करते हुए कहा कि अगर शॉन ओमेली डग करता है एल्जमेन स्टर्लिंग के साथ रीमैच फाइट करना, तब वो चाहता है कि वो बीट करे शॉन ओमेली के स्किनी एस को for the bantamweight belt. To be honest Merab Dvalishvili deserve करता है टाइटल शॉट के लिए फाइट करना, but I don't think so Sean O'Malley इतनी जल्दी मेराब को टाइटल शॉट देने वाला है। ऑल्सो एल्जमेन स्टर्लिंग के साथ रीमैच की अपॉर्चुनिटी बहुत कम है क्योंकि ना तो ये रीमैच फाइट UFC चाहेगी और ना ही शॉन ओमेली चाहेगा कि वो फिर से फाइट करे एक ग्रैपलर के अगेंस्ट। और अब बात करते हैं हेनरी सेहुडो ने Aljamain Sterling versus Sean O'Malley की फाइट से पहले एल्जमेन स्टर्लिंग को क्या मैसेज सेंड किए थे और शॉन ओमेली ने क्या कहा हेनरी सेहुडो पर। तो हेनरी सेहुडो ने बेसिकली प्रिडिक्ट किया था कि शॉन ओमेली एल्जमेन स्टर्लिंग को कैसे हरा सकता है। तो वीडियो को शो करने से पहले इन शॉर्ट अगर मैं एक्सप्लेन करूं तो शॉन ओमेली से फाइट करने के एक दिन पहले एल्जमेन स्टर्लिंग ने हेनरी सेहुडो को मैसेज किया था उसकी ओपिनियन जानने के लिए उनकी फाइट के बारे में। हेनरी सेहुडो ने इसका रिप्लाई दिया था कि शॉन ओमेली हमेशा देखेगा काउंटर करने के लिए और एल्जमेन स्टर्लिंग को चाहिए कि वो शॉन ओमेली को केज की साइड पुश करे, जिसका एल्जमेन स्टर्लिंग ने रिप्लाई दिया था कि उसे नहीं लगता कि इस फाइट में शॉन ओमेली के पास स्ट्रेंथ रहने वाली है। शॉन ओमेली के पास हाइट और रीच एडवांटेज होगी, बट उसे काफी स्मार्टली फाइट करनी होगी जिधर वो डिस्टेंस को क्लोज करके शॉन ओमेली की मूवमेंट को कट करे। वेल, अगर इन मैसेजेस को फाइट से कंपेयर करें तो हम देख सकते हैं कि एल्जमेन स्टर्लिंग ने जो मैसेज में कहा वो फाइट में नहीं किया। बट एनीवेज हेनरी सेहुडो ने इसका रिप्लाई दिया था कि वो अपने गार्ड को बहुत ज्यादा टाइट रखे इवन जब वो डिस्टेंस को क्लोज कर रहा है, क्योंकि Sean O'Malley starting of the first round और सेकंड राउंड में काफी ज्यादा डेंजरस रहने वाला है। और इस मैसेज को फॉलो अप करते हुए हेनरी सेहुडो ने यह भी कहा था कि शॉन ओमेली अपनी फाइट्स में बहुत ज्यादा फेक्स को थ्रो करता है, तो एल्जमेन स्टर्लिंग को चाहिए कि वो फेक्स पर रिएक्ट ना करे। तो जैसा हेनरी सेहुडो ने कहा एग्जैक्टली फाइट में वैसा ही हुआ। शॉन ओमेली काफी ज्यादा फेंट कर रहा था और हम देख सकते थे कि एल्जमेन स्टर्लिंग कितने ज्यादा बड़े रिएक्शन दे रहा था।
ऑल्सो जब शॉन ओमेली ने एल्जमेन स्टर्लिंग को काउंटर किया था तो उसकी चेन पूरी तरह से एक्सपोज थी और एल्जमेन स्टर्लिंग का डिफेंस नोवेयर नियर था। तो इवन if Henry सेहुडो अपनी लास्ट फाइट को हार गया, बट अगर हेनरी सेहुडो की इंटेलिजेंस की बात करें तो ये तो मानना पड़ेगा कि हेनरी सेहुडो के पास बहुत ज्यादा दिमाग है।
You see, I was helping out Aljo with the game plan, but he absolutely followed none of it. With the little kissy. Did Aljamain do any of that? No. What did I say in that message? He's gonna counter you and he's going to move. And what did I say? Keep those hands up. Again, this is Aljamain Sterling, the champ right now, the current champ, asking me my advice. Did he do any of it? No, he didn't.
Previous video में मैंने कवर किया था कि हेनरी सेहुडो ने रिएक्ट किया है शॉन ओमेली के नॉकआउट पर, तो अब रिसेंटली शॉन ओमेली ने हेनरी सेहुडो के रिएक्शन पर रिएक्ट किया है। ये रही video.
Henry's so mad I won. Look at him. Ah, look at him. He's so short. He's so mad I won. Oh no. Oh no. Oh no. How do you catch him? <laughs> Look at him. He's not happy.
आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं featherweight champion Alexander Volkanovski के बारे में। तो Alexander Volkanovski ने रिसेंटली रिएक्ट किया एल्जमेन स्टर्लिंग के लॉस पर और अपनी एल्बो इंजरी के बारे में अपडेट दिया। तो अलेक्जेंडर ने कहा कि उसे एल्जमेन स्टर्लिंग के लिए बहुत ज्यादा बैड फील हो रहा है। एल्जमेन स्टर्लिंग डेफिनेटली चाहेगा कि वो रीमैच फाइट करे शॉन ओमेली के साथ। उसके वर्सेस एल्जमेन स्टर्लिंग की फाइट एक बहुत बड़ी फाइट थी, बट अब ये फाइट नहीं हो सकती। Alexander Volkanovski ने यह कहा कि अगर एल्जमेन स्टर्लिंग शॉन ओमेली को एक बिग वे से डिफीट कर देता तो मे बी फिर वो इस फाइट को एक्सेप्ट कर लेता और इलिया टोपुरिया की जगह एल्जमेन स्टर्लिंग से फाइट कर लेता। इसके बाद अपनी इंजरी का अपडेट देते हुए Alexander Volkanovski ने कहा कि वो काफी जल्दी हील हो रहा है, बट स्टिल अभी तक वो पंच नहीं कर सकता। बट इसके अलावा उसकी बाकी की ट्रेनिंग पूरी चल रही है और वो अपने आप को फिट रख रहा है। अब इसके बाद लाइट वेट चैंपियन Islam Makhachev के बारे में Alexander Volkanovski ने यह कहा कि वो डेफिनेटली चाहता है कि वो इस्लाम माखाचेव के साथ रीमैच फाइट करे। एंड ऑफ द ईयर से पहले वो चाहता है कि वो फिर से फाइट करे। इनफैक्ट वो रेडी था अक्टूबर में भी फाइट करने के लिए, बट अक्टूबर में इस्लाम माखाचेव फाइट कर रहा है चार्ल्स ओलिवेरा के साथ। अलेक्जेंडर ने कहा कि वो नहीं चाहता कि वो अर्ली नेक्स्ट ईयर फाइट करे, इसीलिए अगर उसने फाइट नहीं की तो फिर वो वेट करने वाला है इस्लाम माखाचेव के साथ रीमैच फाइट के लिए। बट इधर भी वो इतना ज्यादा वेट नहीं करना चाहता और इसीलिए वो चाहता है कि इलिया टोपुरिया अपने माउथ को रन करता रहे और ट्रैश टॉक करता रहे, क्योंकि वो इस चीज को लाइक करता है और ये चीज उसे और ज्यादा मोटिवेट करती है उसको फेस में पंच करने के लिए।
So it's looking like Alexander Volkanovski चाहता है कि वो इस साल से पहले फाइट करे, but the problem is Alexander Volkanovski कहां फाइट करेगा। अब ये चीज मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में Conor McGregor ने रिवील किया कि December is back on the table. उसके वर्सेस माइकल चैंडलर की फाइट अब दिसंबर में भी हो सकती है। तो UFC 296 में शॉन ओमेली भी चाहता है कि वो इस कार्ड में मार्लिन चिटो वेरा के अगेंस्ट फाइट करे और रूमर्स आए थे कि Jiri Prochazka versus Alex Pereira for the vacant light heavyweight championship belt भी इसी कार्ड में होने वाली है। अगर ऐसा होता है तो ऑलरेडी ये card biggest card of the year बन जाएगा और मुझे नहीं लगता कि अलेक्जेंडर के लिए स्पेस कहीं पर भी बचने वाली है। UFC 295 में भी जॉन जोन्स और स्टीपे मियोचिच फाइट करने वाले हैं और उसके को मेन इवेंट में लियोन एडवर्ड्स और कोबी कविंगटन फाइट करने वाले हैं। तो क्वाइट पॉसिबल है कि इवन if Alexander नहीं चाहता कि वो अर्ली नेक्स्ट ईयर फाइट करे, but I think UFC Alexander को बोलने वाली है कि अगर उसे फाइट करनी है तो फिर उसे फाइट अर्ली नेक्स्ट ईयर ही करनी होगी। आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं khabib nurmagomedov ने क्या कहा अपने रीसेंट इंटरव्यू में। तो रिसेंटली हबीब से इंटरव्यू में पूछा गया कि जैसे माइकल जॉर्डन ने रिटायरमेंट ले ली थी और फिर थोड़ी सी ब्रेक के बाद माइकल जॉर्डन फिर से वापस आया था, वैसे ही क्या हबीब भी कमबैक मार सकता है? तो इस चीज का रिप्लाई देते हुए हबीब ने कहा कि I don't know. Obviously लोग चाहते हैं कि वो वापस आए और फिर से फाइट करे, बट उसके अकॉर्डिंग वो फुल हो चुका है। हर कोई चाहता है कि हबीब फिर से वापस आ जाए, बट हबीब ने फिर से एक बार क्लियर कर दिया कि वो रिटायर हो चुका है और वो फिर से फाइट नहीं करेगा। आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं टोनी फर्ग्यूसन के बारे में। तो रिसेंटली टोनी फर्ग्यूसन ने एक बहुत लंबा ट्वीट किया जिसका मेन पॉइंट था कि वो रिटायरमेंट नहीं लेने वाला। टोनी फर्ग्यूसन ने कहा कि जो भी लोग ये बोलते हैं कि उसे रिटायरमेंट ले लेनी चाहिए उन सबको फक you. तो इस ट्वीट का अब रिप्लाई Conor McGregor ने भी दिया है। तो Conor ने इसका रिप्लाई दिया कि वो टोनी फर्ग्यूसन को बहुत बुरी तरह से एंड करने वाला है, वो टोनी फर्ग्यूसन को भूला नहीं है। तो Conor की बात चली थी तो आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं माइकल चैंडलर के बारे में। तो रिसेंटली माइकल चैंडलर ने पोस्ट किया जिधर हम देख सकते हैं कि माइकल चैंडलर ने अपना ट्रेनिंग कैंप स्टार्ट कर दिया है और ये रही माइकल चैंडलर की फर्स्ट डे की ट्रेनिंग वीडियो।
First day of training camp. Let's go.
आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं UFC 293 के बारे में। तो क्या UFC 293 का कार्ड इस साल का सबसे बुरा कार्ड है? मेरी ओपिनियन में UFC 289 वो कार्ड था जिधर ज्यादा बड़े नाम नहीं थे, इसलिए इस कार्ड को काफी लोग बोरिंग बोल रहे थे। तो ऐसा ही सेम केस UFC 293 का भी है, क्योंकि इस कार्ड को अगर हम देखें तो main event Israel Adesanya versus Sean Strickland और को main event Tai Tuivasa versus Alexander Volkov के अलावा बाकी कोई भी फाइट मेरी ओपिनियन में डिजर्व नहीं करती मेन कार्ड में रहने की। तो दिखने में तो ये कार्ड मेरी ओपिनियन में सबसे ज्यादा बुरा कार्ड है, बट होपफुली इस कार्ड के फाइटर्स डिलीवर करें। तो आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में क्रिस वाइडमैन ने भी रिएक्ट किया है जो डाना वाइट ने उसके बारे में बोला था।
तो कल मैंने ये चीज कवर की थी कि डैना वाइट चाहता है कि क्रिस वाइडमैन रिटायर हो जाए क्योंकि फिर से उसे एक साल का ब्रेक लेना होगा। तो इस चीज का रिप्लाई देते हुए क्रिस वाइडमैन ने कहा कि वो अभी रिटायरमेंट नहीं लेगा। So that's it for today guys. आज की फाइट वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो please make sure to like and subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।